डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे राज्य सरकार, ठीक है। तो हमने केंद्रीय सरकार के बारे में चर्चा कर ली थी कि केंद्र सरकार का जो है कि कितने अंग होते हैं, तीन अंग होते हैं, संघीय व्यवस्थापिका, संघीय कार्यपालिका और संघीय न्यायपालिका, ठीक है। इनके बारे में हम चर्चा कर चुके थे। फिर हमने राज्य प्रशासन पढ़ा था, राज्य प्रशासन की विशेषताएं भी पढ़ी थी, ठीक है। अब हम राज्य सरकार के जो पहला जो अंग है उसके बारे में चर्चा करेंगे, जो कहलाती है राज्य कार्यपालिका। तो राज्य कार्यपालिका में हमने पढ़ा था कि राज्य कार्यपालिका में किस किस को सम्मिलित किया जाता है। तो राज्य कार्यपालिका में जो मुख्य रूप से सम्मिलित किया जाता है राज्यपाल, जो कि राज्य कार्यपालिका का नाममात्र प्रमुख होता है, यानी उसका जो है नाम से सारे कार्य किए जाते हैं, ठीक है। जबकि वास्तविक जो प्रमुख होता है तो राज्यपाल और मुख्यमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद को सामूहिक रूप से जो है राज्य कार्यपालिका के रूप में जाना जाता है। तो हम इसमें राज्य कार्यपालिका में हम इन तीन चीज़ों को पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम राज्यपाल पढ़ेंगे कि राज्यपाल जो राज्य कार्यपालिका का प्रमुख होता है, संविधान के द्वारा सारी शक्तियों का जो उल्लेख है, सारी शक्तियां उसे ही प्रदान की गई है, लेकिन उन शक्तियों का वास्तविक प्रयोग जो है वो मंत्रिपरिषद के द्वारा किया जाता है। अब देखिए, सबसे पहले बात करते हैं अब राज्य कार्यपालिका में किस किस को सम्मिलित किया जाता है। तो इसमें हो गया राज्यपाल तथा मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद, ठीक है। तो जिस तरह केंद्र में अगर आपसे पूछा जाए कि राज्यपाल का जो पद है वो केंद्र में किस पद के समान है, तो आप कह सकते हो कि राज्यपाल का जो पद है, राज्यपाल की वही भूमिका और कार्य होती है जो केंद्र में किसका है, राष्ट्रपति की होती है। अर्थात राष्ट्रपति के समान जो है राज्यों में राज्यपाल होता है। तो केंद्र में राष्ट्रपति के समान राज्यों में राज्यपाल राज्य का क्या होगा, संवैधानिक प्रमुख होगा। आपसे पूछा जा सकता है कि राज्य में राज्यपाल किस पद के या किस भूमिका में होता है, तो राज्यपाल संवैधानिक प्रमुख की भूमिका में होता है। अर्थात राज्यपाल को संविधान के द्वारा सारी शक्तियां दी जाती है, लेकिन उनका प्रयोग वो वास्तव में नहीं करता, ठीक है। वास्तव में जो है नाम मात्र का शक्तियों, यानी इसको कह सकते हैं नाम मात्र का प्रमुख है राज्यपाल या संवैधानिक प्रमुख है, ठीक है। पर वास्तविक शक्तियों का प्रयोग, ये इसको जो है मुख्यमंत्री को जो है संविधान का वास्तविक प्रमुख कह सकते हैं, ठीक है, या फिर देखिए इस राज्यपाल को राज्य में जो है राष्ट्र, राज्य अध्यक्ष कह सकते हैं, संवैधानिक अध्यक्ष कह सकते हैं, और वास्तविक अध्यक्ष जो होता है वो मुख्यमंत्री होता है। ठीक है, तो शासनाध्यक्ष यही होता है। ठीक है, राज्य अध्यक्ष पूछें, राज्य अध्यक्ष राज्यपाल होता है और शासनाध्यक्ष कौन होगा? मुख्यमंत्री होगा। यानी सारी राज्यपाल की शक्तियों का वास्तविक प्रयोग कौन करेगा? मुख्यमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद के द्वारा किया जाता है। तो राज्य कार्यपालिका में सबसे पहले हम पढ़ते हैं राज्यपाल को। ठीक है, राज्य कार्यपालिका में सबसे पहले पढ़ते हैं राज्यपाल को, जिसको इंग्लिश में गवर्नर कहते हैं। देखिए, राज्यपाल का जो पद है वो बहुत पुराना पद है। ब्रिटिश काल में अगर हम देखें, अंग्रेजों के राज में भी गवर्नर का पद होता था, जो एक अंग्रेज अधिकारी होता था। उसका दायित्व तो क्या था? वो रियासतों में गवर्नर के रूप में होता था, था पूरे रियासत की देखरेख करता था। रियासत में कितना जो है राजस्व आ रहा है, रियासत में शांति व्यवस्था है कि नहीं है, ठीक है, तो अंग्रेज गवर्नर नियुक्त होता था। ठीक है, अब यहाँ पर बाद में जब देश आज़ाद हुआ तो गवर्नर यानी पद का नाम वही रख दिया और हिंदी में जो है इसको राज्यपाल नामक एक पद सर्जित कर दिया गया, जो राज्यों में रखा गया। राज्य में राज्य सरकार की जो क्रियाकलापों की देखरेख करने के लिए इस पद को सर्जित किया गया, राज्यपाल बनाया गया। ठीक है, तो राज्यपाल, अब बात करते हैं कि राज्यपाल जो है, सबसे पहले राज्यपाल की जो नियुक्ति है उसके बारे में चर्चा करेंगे। राज्यपाल की जो नियुक्ति है, याद रखना है कि राज्यपाल की जो नियुक्ति है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। राज्यों में राज्यपाल कौन नियुक्त करता है? राष्ट्रपति करता है। ठीक है, और वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही अपने पद पर बना रहता है। यानी राष्ट्रपति ही राज्यपाल की राज्यों में नियुक्ति करता है और वो ही उसे हटा सकता है, ध्यान रखना। तो राष्ट्रपति करता है, ठीक है, किसकी सलाह से? केंद्रीय मंत्री परिषद की सलाह से, केंद्रीय मंत्री परिषद की सलाह से। तो राज्यपाल की नियुक्ति कौन करेगा? याद रखना है, राज्यपाल की, राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। किसकी सलाह से? केंद्र की जो मंत्रिपरिषद होती है, यानी प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की सलाह से वो राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति करता है। अब केवल एक यहाँ एक हम कह सकते हैं फॉर्मेलिटी है। एक्चुअल में होता है क्या है कि प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद नाम निर्देशित करती है राष्ट्रपति को, और राष्ट्रपति उस पर साइन करके और राज्यों में राज्यपाल को भेज देता है कि भाई आप इस राज्य में जाइए।
ठीक है, तो इसकी तो राज्यपाल नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। और दूसरी बात, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही वह अपने पद पर बना रह सकता है। यानी राष्ट्रपति जब चाहे किसी भी राज्यपाल को, सामान्यतः राज्यपाल का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है, लेकिन राष्ट्रपति चाहे तो उसे पाँच वर्ष से पहले ही हटा सकता है, कभी भी। ठीक है, और कभी भी एक राज्य को दूसरे राज्य का राज्यपाल बना सकता है, यानी ट्रांसफर भी कर सकता है। राजस्थान के राज्यपाल को गुजरात का राज्यपाल बना दिया। तो राष्ट्रपति नियुक्ति, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। किसकी सलाह से? केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सलाह से राज्यपाल राष्ट्र जो है राष्ट्रपति नियुक्त करेगा, और वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही अपने पद पर बना रहता है। ठीक है, सामान्यतः अगर उसका कार्यकाल पूछा जाए आपको राज्यपाल का, तो सामान्यतः राज, राज्यपाल का जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्ष होता है। यानी एक राज्य में वो कितने वर्ष तक बना रह सकता है? पाँच वर्ष तक अपने पद पर बना रह सकता है। लेकिन पाँच वर्ष से पहले ही उसे कौन हटा सकता है? राष्ट्रपति हटा सकता है। ठीक है, तो राज्यपाल की नियुक्ति के संबंध में दो चीजें, दो परंपराएँ हैं। ठीक है, दो परंपराएँ क्या है? एक तो जिस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है वो उसी राज्य का निवासी नहीं होना चाहिए, उसी राज्य का निवासी न हो। तो सामान्यतः ये देखा जाता है कि जैसे राजस्थान का राज्यपाल बनाना है तो वो राजस्थान का निवासी नहीं होना चाहिए, गुजरात, महाराष्ट्र, अन्य राज्य का हो सकता है, लेकिन राजस्थान का निवासी, एक परंपरा है, संविधान में उल्लेख नहीं है इस चीज़ का, लेकिन एक परंपरा बन गई है। ठीक है, और दूसरी बात है कि सामान्यतः इस पद पर उसी व्यक्ति को रखा जाता है जो एक उच्च क्वालिटी का राजनीतिज्ञ होता है या कोई रिटायर्ड अधिकारी होता है, ठीक है, कोई सेवानिवृत्त अधिकारी होता है या कोई योग्य व्यक्ति जो होता है जिसे लंबा राजनीतिक अनुभव हो, उस व्यक्ति को जो है राज्यपाल बना करके भेजा जाता है। सामान्यतः क्या होता है कि जब किसी केंद्र में जिस राज्य की सरकार है, जिस दल की सरकार है, वो दल ऐसे व्यक्तियों को भेजती है जो किसी चुनाव में जो जीता जीतता नहीं है या कोई रिटायर्ड अधिकारी है, ठीक है, तो ऐसे व्यक्ति को राज्यपाल के रूप में भेजा जाता है। तो राज याद रखना है, राज्यपाल की नियुक्ति कौन कर देगा है? राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। किसकी सलाह से? केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सलाह से करता है। ठीक है, और राज्यपाल जो है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही अपने पद पर बना रह सकता। फिर आती है कार्यकाल राज्यपाल का। सामान्यतः राज्यपाल का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है, लेकिन राष्ट्रपति उसे पाँच वर्ष से पहले भी पद से हटा सकता है, कोई बाध्यता नहीं है, कभी भी हटा सकता है, ठीक है, और कभी भी उसका स्थानांतरण भी कर सकता है, ट्रांसफर भी कर सकता है, ठीक है। सामान्यतः राज्यपाल के संबंध में दो परंपराएं हैं। एक तो कि वह उसी राज्य का निवासी नहीं होना चाहिए जिस राज्य में उसे राज्यपाल बना के भेजा जाता है, ठीक है। और दूसरी मान्यता यह है कि ऐसे व्यक्ति को राज्यपाल बनाया जाता है जो जाना पहचाना राजनीतिज्ञ हो, ठीक है, या फिर सेवानिवृत्त कोई अधिकारी हो, ठीक है, लेकिन वह पद पर नियुक्त होने के बाद वो राजनीति से तटस्थ होता है, यानी किसी दल से उसका कोई लेना देना नहीं होता। तो ये दो चीज़ें आप ध्यान रखना राज्यपाल के संबंध में, ठीक है। तो कार्यकाल, सामान्य राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष। फिर राज्यपाल की जो नियुक्ति है उसके लिए जो दो योग्यताएं होती हैं, सामान्यतः राज्यपाल के लिए दो योग्यताएं होनी चाहिए, ठीक है। पहली योग्यता क्या? वह भारत का नागरिक हो, वह भारत का नागरिक हो। पहली मान्यता, पहली योग्यता क्या होनी चाहिए? भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरी, उसकी आयु कम से कम 35 वर्ष हो, न्यूनतम कितनी होनी चाहिए? 35 वर्ष होनी चाहिए। दो योग मान्य योग्यताएं राज्यपाल की होती है, बाकी और कोई योग्यता नहीं होती है। पढ़ा लिखा हो या कोई जरूरी नहीं हो, कोई महिला हो पुरुष हो, कोई योग्यता, दो योग्यताएं राज्यपाल के होनी चाहिए। एक तो क्या होगा, भारत का नागरिक होना चाहिए, यानी किसी विदेशी व्यक्ति को किसी राज्य में राज्यपाल बना के नहीं भेजा जाता। और दूसरी मान्यता क्या है कि वह उसकी जो न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, 35 वर्ष की होनी चाहिए, ठीक है। अब इसके संबंध में दो परंपराएं हम पढ़ रहे हैं कि राज्यपाल की नियुक्ति के संबंध में दो परंपराएं हैं। दो परंपराएं क्या? नंबर एक, राज्यपाल दो तीन परंपराएं कह सकते हैं। एक, उस राज्य का नागरिक नहीं होना चाहिए, ये हमने ऊपर ही पढ़ ली थी। उस राज्य का नागरिक ना हो, जिस राज्य में उसको नियुक्त किया जा रहा है उस राज्य का नागरिक ना हो, एक तो ये परंपरा है, ठीक है। हालांकि इस परंपरा को तोड़ा भी जा सकता है, लेकिन सामान्यतः ये माना जाता है, ये होता है कि जिस राज्य का राज्यपाल बनाया जाता है वो उस राज्य का नागरिक नहीं होता है। तो एक तो मान्यता ये हो गई। दूसरी मान्यता, राज्यपाल की नियुक्ति से पूर्व, राज्यपाल की नियुक्ति से पूर्व उस राज्य के मंत्रिमंडल, उस राज्य के मंत्रिमंडल मंत्रिमंडल या कोष्टक में कह सकते हैं उस राज्य के मुख्यमंत्री, उस राज्य के मुख्यमंत्री से परामर्श किया जाता है। हालाँकि केवल एक परंपरा है, ठीक है। क्या परंपरा, इस मतलब क्या हो गया कि अगर राजस्थान का राज्यपाल बनाना है, राष्ट्रपति अगर राज्यपाल, राजस्थान का राज्यपाल बनता है, बना, अगर नियुक्त करता है, तो एक परंपरा यह है कि राजस्थान के मुख्यमंत्री और उसकी मंत्री पर, यानी किसी भी मंत्री से या मंत्रिमंडल से जो है, यानी मुख्यमंत्री से एक बार परामर्श करता है कि भाई इस व्यक्ति को राज्यपाल बना के भेज रहे हैं। राष्ट्रपति क्या करता है, उससे परामर्श करता है, या उसको उसे सलाह नहीं, परामर्श। परामर्श का मतलब हो गया कि मना कर दे तो ऐसे नहीं नियुक्त नहीं करेगा, नियुक्त करेगा, ठीक है। तो उस राज्य के मंत्रिमंडल यानी और मुख्यमंत्री से परामर्श करता है, ये एक परंपरा है। यानी परम अगर उससे नहीं करे, सलाह नहीं ले तो भी नियुक्त कर सकता है, कोई जरूरी नहीं है। लेकिन ये एक परंपरा है कि उस राज्य के राज्यपाल से उसके जो है, उस राज्य के मुख्यमंत्री से इसका जो है परंपरा, इस परामर्श लिया जाता है या उसको जो है इसके बारे में सूचना दी जाती, ठीक है। एक परंपरा और भी है कि एक प्रशासनिक सुधार आयोग बना था। प्रशासनिक सुधार आयोग, समय समय पर प्रशासनिक सुधार आयोग बने, उसमें एक, एक और इसमें एक परामर्श दिया या हम कह सकते हैं सुझाव दिया। उसके सुझाव के अनुसार एक व्यक्ति को एक ही बार, एक व्यक्ति को एक बार पद के लिए नियुक्त किया जाए। ये सुझाव दिया है किसने? प्रशासनिक सुधार आयोग ने सुझाव दिया है कि राज्यपाल की जो नियुक्ति की जाती है उसमें एक बार एक आदमी को केवल एक ही बार जो है इस पद पर रखा जाए, दूसरी बार लगातार दो बार उसको नियुक्त नहीं किया जाना चाहिए। तो ये कुछ सुझाव है, कुछ परंपराएँ हैं, ठीक है। इसमें से दो परंपराएँ इंपॉर्टेंट है। सामान्यतः इस पद पर किसको भेजा जाता है, एक और इस, इस बार रख सकते हैं। एक परंपरा और है कि सामान्यतः इस पद पर वरिष्ठ राजनीतिज्ञों को, वरिष्ठ राजनीतिज्ञों नौकरशाहियों या सेवानिवृत्त नौकरशाहियों को नियुक्त किया जाता है। जो इन्होंने राजनीति का लंबा अनुभव हो या कोई बड़े प्रशासनिक अधिकारी पद पर सेवानिवृत्त हो चुका हो, ऐसे व्यक्ति को राज्यपाल बना करके भेजा जाता है। ध्यान रखना, ये केवल परंपराएँ हैं, इसका पालन करना जरूरी नहीं है, ठीक है। तो परंपराएँ का मतलब क्या है, ये तीन चार परंपराएँ हैं। क्या कि उस राज्य का नागरिक नहीं होना चाहिए जिस राज्य में उसे नियुक्त किया जा रहा है, ये भी एक परंपरा है। अगर नियुक्त कर दे तो कोई बाध्यता नहीं। दूसरा, राज्यपाल की नियुक्ति से पूर्व उस राज्य के मुख्यमंत्री से और उसकी मंत्रिमंडल से या मंत्रिपरिषद से सलाह ली जाती है, ये दूसरी परंपरा है। तीसरी, यानी संविधान में इसका कहीं उल्लेख नहीं है, अगर राष्ट्रपति चाहे तो इन नियमों को तोड़ भी सकता है। तीसरा क्या है, एक सुधार आयोग बना था, प्रशासनिक सुधार आयोग, उसने ये सुझाव दिया था कि सामान्यतः एक बार राज्यपाल बनने के बाद लगातार दूसरी बार या एक व्यक्ति को एक ही बार जो है उस राज्य का राज्यपाल बनाया जाना चाहिए, लगातार दो बार नहीं। ये भी एक परंपरा है, इसको भी तोड़ा जा सकता है। और चौथा, सामान्यतः इस पद पर वरिष्ठ राजनीतिज्ञों को उस पार्टी की जो है सेंट्रल नियुक्त करती है केंद्र सरकार, तो वरिष्ठ राजनीतिज्ञ है या रिटायर्ड कोई प्रशासनिक अधिकारी है, आईएएस अधिकारी है, ऐसे व्यक्तियों को जो है राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया जाता है। तो ये परंपराएँ हैं, ठीक है। तो अब तक हमने क्या चर्चा कर ली थी, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है, किसकी कौन किसकी सलाह से, केंद्रीय मंत्रिपरिषद यानी प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की सलाह से करता है, ठीक है। राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही उसके पद पर बना रहता है, राष्ट्रपति जब चाहे उसे हटा सकता है, किसी संसद से या पूछने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही अपने पद पे बना रहता है। तीसरा, कार्यकाल होता है पाँच वर्ष। योग्यताएँ उसकी क्या होती है, भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है, और न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। चौथा, कुछ परंपराएँ हैं इससे संबंधित, क्या परंपराएँ हैं, उस राज्य का नागरिक नहीं होना चाहिए जिस राज्य में उसे नियुक्त किया जा रहा है। दूसरा, नियुक्ति से पूर्व उस राज्य के मंत्रिमंडल या मुख्यमंत्री से सलाह लेनी आवश्यक है। तीस, प्रशासनिक सुधार आयोग ने एक सलाह दी थी कि एक बार इस पद पर नियुक्त होने के बाद जो है उसे लगातार दो बार नहीं या लगातार दो, एक पद पर एक बार नियुक्त किया जाने। और एक परंपरा है कि इस पद पर वरिष्ठ राजनीतिज्ञों को ही नियुक्त किया जाता है, ठीक है भाई। तो ये हो गए राज्यपाल के संबंध में चार पॉइंट हो गए। अब कुछ और बातें हैं राज्यपाल के संबंध में। एक, राज्यपाल केंद्र और राज्यों के संबंधों को लेकर के एक आयोग का गठन किया गया था, ठीक है। उन्नीस सौ तिरासी में एक आयोग का गठन किया गया था जिसका नाम था आर एस सरकारिया आयोग। सरकारिया, रमेश चंद सरकारिया या सरकारिया आयोग जो है बनाया गया था उन्नीस सौ तिरासी में।
इसको किस लिए सौंपा गया था? ये आयोग बनाया था केंद्र और राज्यों में संबंधों को सुधारने के लिए, अच्छे संबंधों को बनाने के लिए इस आयोग की गठन किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में। और उनको ये सुझाव देना था कि किस प्रकार केंद्र और राज्यों में आपसी संबंध बनाए रखे जा सकते हैं। ठीक है, तो सरकारी आयोग ने राज्यपाल को लेकर के कुछ सुझाव दिए हैं। ठीक है, तो उन्नीस सौ तिरासी में केंद्र और राज्यों के संबंधों को सुधारने के लिए एक आयोग गठित किया गया था, आर एस सरकारिया आयोग। ठीक है, उस सरकारिया आयोग ने राज्यपाल से संबंधित कुछ सिफारिशें की है। ठीक है, तो सरकारी आयोग की क्या सिफारिशें हैं, सरकारी आयोग ने क्या सुझाव दिए हैं? उस आयोग ने अपनी रिपोर्ट दो साल बाद पिचासी में सौंपी और फिर जो है कुछ सुझाव दिए। क्या क्या सुझाव दिए हैं वो ध्यान रखना कि सरकारी आयोग की सिफारिश या सुझाव क्या है, किसको लेकर के उसने कई सुझाव दिए थे, उसमें से केवल राज्यपाल से संबंध लेकर के, राज्यपाल को लेकर के उसने क्या सुझाव दिए थे, इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। नंबर एक, सरकारी आयोग ने सुझाव दिया था कि राज्यपाल के रूप में नियुक्त व्यक्ति, राज्यपाल के रूप में नियुक्त व्यक्ति के कार्यकाल पूरा हो जाने के बाद, कार्यकाल पूरा होने के बाद पुनः किसी लाभ के पद पर नियुक्त नहीं किया जाना चाहिए। पुनः किसी लाभ के पद पर नियुक्त न किया जाए। सामान्यतः ये माना जाता है कि राज्यपाल को राजनीतिक रूप से तटस्थ होना जरूरी है, उसे किसी पार्टी से कोई लेना देना नहीं है, यानी वो एक तटस्थ व्यक्ति होता है। लेकिन कभी-कभी होता है कि राज्यपाल पांच साल पद पर रह गया और फिर वापस वो किसी पार्टी को ज्वाइन कर कर चुनाव लड़ लेता है, इसका मतलब राजनीति से वापस जुड़ाव हो जाता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सरकारी आयोग ने सुझाव दिया था कि अगर एक बार कोई राज्यपाल पद पर रह जाए पांच वर्ष किसी भी राज्य में, तो उसके कार्यकाल को पूरा होने के बाद उसे किसी लाभ के पद पर नियुक्त नहीं किया जाना चाहिए, वापस किसी दूसरे पद पर उसे नहीं भेजा जाना चाहिए। ऐसा या वापस उसे चुनाव लड़ने के लिए, ये नहीं कि चुनाव लड़, वापस चुनाव लड़े, ठीक है, तो किसी लाभ के पद पर वापस नियुक्त नहीं किया जाना चाहिए ताकि वो राजनीतिक रूप से क्या रहे, तटस्थ रहे।
दूसरे जो सुझाव दिया था कि केंद्र में जिस दल का शासन हो, केंद्र में जिस दल का शासन हो, जिस दल का शासन हो, उसी से संबंधित व्यक्ति को, उसी दल से संबंधित संबंधित व्यक्ति को राज्यपाल नहीं बनाना चाहिए। जैसे केंद्र में बीजेपी का शासन है तो बीजेपी का किसी व्यक्ति को जिसने पूर्व में बीजेपी के राज ने बहुत बड़े पद पर रहा है, वो ऐसे व्यक्ति को राज्यपाल नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि विपक्षी, अगर राज्य में विपक्षी सरकार है तो फिर केंद्र और राज्य में आपस में विवाद होगा। तो जिस दल का शासन केंद्र में हो उससे संबंधित व्यक्ति को राज्यपाल नहीं बनाना चाहिए। दूसरी ये सिफारिश दी थी। तीसरी सिफारिश और दी थी सरकारी आयोग ने कि अनुच्छेद 155 में संशोधन करके करके ये आवश्यक कर दिया जाए, यह आवश्यक कर दिया जाए कि राज्यपाल की नियुक्ति में, राज्यपाल की नियुक्ति में मुख्यमंत्री से सलाह ली जाए, मुख्यमंत्री से सलाह ली जाए। अभी तक 155 में ऐसा नहीं है, इसमें यह साफ लिखा हुआ है कि राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, पर मंत्रिपरिषद की सलाह, केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सलाह। ये कहीं नहीं लिखा है कि राज्यपाल की नियुक्ति करने से पहले उस राज्य के मुख्यमंत्री से सलाह ली जाए। ठीक है, तो सरकारी आयोग ने इस तीसरी सिफारिश दी है कि अनुच्छेद 155 जो अभी कह, ये कहता है कि राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, ठीक है, उसमें ये एक बात और जोड़नी चाहिए, उसमें ये संशोधन करना चाहिए कि राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित जो है उस राज्य के मुख्यमंत्री से सलाह लेनी आवश्यक होती है, यानी आवश्यक बना दिया जाए कि मुख्यमंत्री से पाँच साल उसके साथ काम करना है, इसलिए उस राज्य के मुख्यमंत्री से उसकी सलाह लेकर के, परामर्श लेकर के उसकी नियुक्ति की जाए। ठीक है भाई, तो आज हमने राज्यपाल के संबंध में चर्चा की थी कि राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, हमने ये भी चर्चा की थी, ठीक है, कि राज्यपाल की नियुक्ति में कार्यकाल कितना होता है, पाँच साल कार्यकाल होता है, ठीक है, और एक बार नियुक्त करने के बाद फिर हमने नियुक्ति के संबंध पढ़ा था और कुछ परंपराएं पढ़ी थी, तीन परंपराएं पढ़ी थी, ठीक है। तो इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित जो है, नियुक्ति करता कौन है? राष्ट्रपति करता है। किसकी सलाह से करता है? केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सलाह से करता है, ठीक है। और उसके बाद उसका जो है योग्यताएं क्या होती है राज्यपाल की? तो केवल दो योग्यताएं होती है। कौन सी? एक तो वो 35 वर्ष की आयु का हो न्यूनतम, कम से कम 35 वर्ष की आयु, और दूसरा वो भारत का नागरिक हो। केवल दो योग्यताएं हैं, यानी इस पद के लिए कोई विशेष योग्यता नहीं है कि पढ़ा लिखा होना चाहिए या कोई राजनीतिक होना चाहिए, ठीक है। तो केवल दो योग्यताएं हैं। इसके संबंध में तीन परंपराएं भी है, ठीक है। कौन सी परंपरा? कि एक व्यक्ति को एक राज्य एक पद पर लिए नियुक्त किया जाए, ठीक है, यानी एक व्यक्ति को एक बार ही किसी पद पर नियुक्त किया जाए, एक परंपरा यह है। दूसरी परंपरा क्या है कि राज्यपाल की नियुक्ति से पहले उस राज्य की मंत्रिमंडल या मुख्यमंत्री की सलाह लेनी चाहिए, यानी सलाह देकर के बाद ही राष्ट्रपति उस राज्य में उसको राज्यपाल बना के भेजे, ठीक है। तीसरी जो एक और सुना है कि आ, इस पद पर ऐसे व्यक्तियों को एक परंपरा बन गई है कि इस ऐसे व्यक्तियों को जो हारे हुए राजनीतिज्ञ हैं या बहुत बड़े वरिष्ठ राजनीतिज्ञ हैं या कोई बड़े प्रशासनिक सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी हैं या आईपीएस अधिकारी हैं, ऐसे व्यक्ति को जो है इस पद पर भेजा जाता है। तो ये एक परंपरा है, हालांकि इसका पालन होना जरूरी नहीं है, ठीक है। तो तीन परंपराएं राज्यपाल के संबंध में है। फिर एक केंद्र और राज्यों के संबंध को लेकर के एक आयोग बनाया गया था, इस आयोग का नाम था सरकारिया आयोग, ठीक है। तो सरकारी आर एस सरकारिया आयोग ने जो उन्नीस सौ तिरासी में बनाया गया था, उन्नीस सौ पिचासी में इसने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, अपनी सिफारिशें दी थी, ठीक है। तो उसने कुछ तीन सिफारिशें की है राज्यपाल के पद को लेकर के कि अगर ये सुधार कर दिया जाए तो केंद्र और राज्यों में आपस में संबंध खराब नहीं होंगे। तो क्या सिफारिशें की थी? पहली सिफारिश कि राज्यपाल के रूप में ऐसे व्यक्ति को, यानी एक बार राज्यपाल का कार्यकाल पूरा हो जाए तो कार्यकाल पूरा होने के बाद अगर वो उसे पुनः वापस वो सक्रिय राजनीति में नहीं जाना चाहिए, यानी किसी लाभ के पद पर उसे वापस नियुक्त नहीं करना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है वापस उसे मुख्यमंत्री चुनाव लड़ ले, वो वापस वो किसी मंत्री का चुनाव लड़े, आ, किसी एमएलए एमपी का चुनाव लड़े। एक बार राज्यपाल बन गया अगर वो, तो वापस उसे किसी राजनीतिक पद पर नहीं भेजा जाना चाहिए। हालांकि ये केवल एक सिफारिश है, इसका पालन बहुत कम होता है, ठीक है। तो एक तो ये सिफारिश की थी सरकारी आयोग ने। दूसरा, केंद्र में जिस दल का शासन हो, सामान्यतः केंद्र और राज्यों में आपस में विवाद का कारण क्या रहता है कि राज्यपाल को ऐसे विपक्षी दल का जो व्यक्ति, अगर किसी राज्य में विपक्षी दल की सरकार है तो वहाँ पर केंद्र जो में जिस दल की सरकार होगी, वो उसी दल के, अपने दल के आदमी को राज्यपाल बना के भेजेगा, ताकि वो बार बार जो है राज्यों के कार्यों में कठिनाई पैदा करे। तो केंद्र और राज्य के संबंध उससे खराब होते हैं। इसलिए सरकारी आयोग ने सिफारिश दी थी कि केंद्र में जिस दल का शासन हो, उसी दल से संबंधित व्यक्ति को राज्यपाल नहीं बनाना चाहिए, बल्कि राज्यपाल ऐसा न्यूट्रल व्यक्ति होना चाहिए जो किसी भी दल से नहीं हो, यानी कि वो राज्यपाल बनने के बाद उससे तटस्थ रहना है, उसे सक्रिय राजनीति से कोई मतलब नहीं रखना है, इसलिए तटस्थ व्यक्ति को इस पद पे भेजा जाना चाहिए। और एक तीसरी सिफारिश सरकारी आयोग ने दी थी कि वर्तमान में अनुच्छेद 155 ये कहता है कि राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, ठीक है, लेकिन उसमें यह नहीं कहा गया है कि जिस राज्य में राज्यपाल बना के भेजा जा रहा है उस राज्य के मुख्यमंत्री से इसकी सलाह ली जानी चाहिए या नहीं, ठीक है। तो सरकारी आयोग ने सुझाव दिया था कि इस संविधान में इस अनुच्छेद में संशोधन करके ये अनिवार्य कर दिया जाना चाहिए कि जिस राज्य में राज्यपाल नियुक्त किया जा रहा है उस राज्य के मुख्यमंत्री से इसकी सलाह ली जानी आवश्यक कर दी जानी चाहिए। पहले हमने क्या पढ़ा था ऊपर कि ये केवल परंपरा है कि उस राज्य से सलाह ली जाती है मुख्यमंत्री से, लेकिन सरकारी आयोग कहता है कि ये नहीं, इसको सलाह को अनिवार्य कर दिया जाना चाहिए कि मुख्यमंत्री से सलाह लेनी जरूरी है, क्योंकि अगर सलाह नहीं लोगे तो उसे पाँच साल निकालने और फिर दोनों में केंद्र और राज्यों में आपस में विवाद होने की संभावना अधिक होती है। तो ये राज्यपाल से संबंधित कुछ बातें थी, इसमें आपको ध्यान रखना है। कल हम जो है राज्यपाल के संबंध में अगली चर्चा करेंगे कि राज्यपाल जो है वो किस प्रकार आगे जो है स्थिति क्या होती है, शासन अध्यक्ष होता है, नाम मात्र का होता है या वास्तविक होता है, इन सब के बारे में हम नेक्स्ट क्लास में चर्चा करेंगे। आज के लिए जो है इतना ही, धन्यवाद।